अगे जानते हैं आगे की राजनीती के बारे में आगामी विधान सवा चुनाव के बारे में एनरसी के मुद्देव के बारे में साथ ही अपने वाड के बारे में जी बहुत बहुत धन्यवाद और मैं हर न्यूस के चैनल के मादम से कहना चाहूंगे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और जिस परकार से जन्ता के सामने आप हम लोगों को लेके जारे हैं तैंक यू सबसे पहले चातर राजमीती फिर उसके बाद पारसाथ उसके बाद सीधा विधायक की चलांग क्या दिमाज में क्या देखिए जिस प्रकार से हमारा पार्टी हमारे विचारधारा काम करती है वो व्यक्ति निर्मान का काम करती है व्यक्ति निर्मान के साथ हम देश के निर्म हम उन मुद्दों पर काम करते थे उस उसको काम को सीखते-सिखते हम ने जब यूप मुष्चा, मैने ज्ऑइन किया तो यूप मुष्चा में भी किस परकार से एक social cause के लिए काम करना हैं किस परकार से विचार धारा को आगे बढ़ाना है किस प्रकार से राष्ट निर्मान का काम करना है किस प्रकार से जी तो मेरी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो यह नहीं देखती कि कि विशेश परिवार से आती है या कैसे परिवार से आती है वो हर एक कारेकरता का हर एक प्रक्तिका निर् करें साड़े चार साल भारती जनता पारटी आमादमी पारटी के केमे में ये बाते डालते रही उसके बाद आमादमी पारटी ने बोला कि हमें भारती जनता पारटी काम नहीं करने उस से अब कितना वर रही है इस बात में जनता बहुत समझदार है पिछले साड़े चार साल तक वो ये कहते रहें मोदी जी काम नहीं करने दे रहें, एल जी साहब काम नहीं करने दे रहें, इन छे महीनों में जैसे उनको दिखा की चुनाम आ गए हैं, जनता को रिपोर्ट कार्ट देना पड़ेगा, जनता जबाब मांगेगी, तो एक वो चीज फ्री, फ्री एक चीज कई सारी चीज़े अच्छी करेंगे, हम भृष्टाचार के खिलाब बात करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, उन पर आज वो कहीं बोलते हुए आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं, सिरफ फ्री पे बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं, जूटे प्रचार पे दिखाई द इन चार महीनों में जो इन्होंने फ्रीका एजिंडा पहलाया है उससे सब स्पष्ट दिख रहा है कि बसे फ्रीक अप तक है मार्ज तक है बिजले फ्रीक अप तक है मार्ज तक है पानी फ्रीक अप तक है मार्ज तक है बुज़र्गों को आज इनको बुज़र्गों की याद पहले बुज़र्गों की पेंशन नहीं आ रही थी, आज ये तिर स्यात्रा करा रहे हैं, पहले सताओ, फिर मना हैं, आज इनको बुज़र्गों की भी याद आ रही थी, स्यात्रा हैं करा रहे हैं, जब चुनाव सर पर आ रहे हैं, जब इनको चुनाव में जाना था, तो ये स सिरफ चुनावी स्टंट हैं, चुनावी हतकंडा हैं और मैं ऐसी पार्टी की भरपूर निंदा करती हूं कि सिरफ वोट बेंक की राजनिती आप करते हो, आपके उपर लानत है, जनता ने आपको इतना बड़ा मेंडेट दिया था, आपने जनता की फिकर नहीं करी. आपने आमादमी पार्टी पर लगा दिया, जो अनाधिकरत कोलोनिया थी, आपने भी एंट टाइम पी किया है, उसके बारे में… चुनावी मुदा बना सकते थे, कि हम अगर हमारी सरकार आएगी तो इसको अनाधिकरत करेगी, लेकिन नहीं, हम कहने में नहीं, हम करने में बिलेब करते हैं, धारा तिन सो सत्तर जैसे बड़े मुद्देज़ जब सॉल्व कर दियें, तो दिल्ली की जनता ने इतना बड़ ये एक पीड़ा थी हमारे जनता के सामने, अनाधिकरित कालोनी का, खुद का स्वेम के घर होते हुए भी, उसका स्वेम का फील ना हो पाना, ये बहुत बड़ी पीड़ा थी, और मैं मोधी सरकार को धनेवाद देती हूं, कि उन्होंने पूरी समस्चाओं से पार जाते हु आकड़े बड़े जबरदस्त होते हैं, अब हम आकड़ों पे बात करते हैं, 2014 में 71% भारतिय जनता पार्टी का वोट बेंता, ओल अवर इंडिया की बात की जाए तो, उसके बावजूद भी 67 सीटे आम आदमे पार्टी जीतती है, अब घटकर 48% है, तो उसके बारे में सभा के अलावा, पंजाब में हारे, यूपी में हारे, लोकसभा चुनाओ में हारे, एमसीडी चुनाओ में हारे, वो जीते कहां हैं, वो एक छलावा था, वो जीते कहां हैं, वो आप भी आप मीने बात करें ने, कि आकड़ों की बड़ी जबरदस तरीके से बात करते हैं, म फोट बड़ा mandate मोधी सरकार 2 तू में हम जीते लोक सवा में जीते वो कहां थे उनकी जमानत ली जब्त थी और अभी आप देख लेंजीए pięć twenty-t twenty में उनकी हम जमानत तब मोदी जी कर रहे हैं दिल्ली में भी मोदी के नाम के लिए हमारे पार्टी का एक संसकार है पार्टी नेतरतव जिसको डिसाइड करता है वो आदमी सीम चहरा होता है और अगर पार्टी जिस पर करका करेंगे जो हमारे मोदी जी और अमिश्चा जी और हमारे किंद्री ने कारे करता आज की डेट में छोटे से लेकर बूत सतर्तक का कारे करता अपने आप में नेता है और अपने आप में कारे करता है यह भारते जिन्ता पार्टी की खुब सूर्ट नहीं मैं यह कहूंगी सबसे पहले तो कि जिस प्रकार के जूटा परचार हो रहा है नर्सी को लेकर कि जिन हैं ये हैं नहीं मैं यह कहूंगी जो एक धीमक हमारे देश में लगा हुआ था उस धीमक को ठीक करने का काम हुआ है NRC में स्पश्ट किया गया है जो भारत का रहने वाला नागरिक है वो नागरिकता लेने वाला ये कोई कानून नहीं है ये कानून है नागरिकता देने वाला और उसमें बड़ी स्पश्ट रूप से कहा गया है भारत से सَटे हुए तीन राज्जे तीन देश सोरी अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगलादेश तीनों इसलामिक राज्ये हैं वहां इसलामिक कोई भी होगा उसको कोई खत्रा नहीं है वहां इसलामिक माइनरिटी में नहीं है लेकिन जो वहां पर माइनरिटी में थे उनको रिलेक्शेशन देने के लिए भा आज घटके दो परसेंट रह गए हम वहाँ खत्रे में हैं ये बात माननी पड़ेगी और जूटा प्रचारे इन लोगों को बंद करना पड़ेगा इन तीन देशों से जो भी हिंदू आएंगे उनको यहाँ पर नागरिक्ता दी जाएगी हिंदू, क्रिश्चिन, जैन, बोध जो भी आएंगे उनको नागरिक्ता देंगे ये सबसे पहले तो ये समझने वाली चीज़े नागरिक्ता देने वाला कानून, नागरिक्ता लेने वाला कानून नहीं है और अगर कोई घुसपेटिया यहाँ पर आता है और भारत को खोकला करता है तो उस पर सक्ट कारवाई होनी चाहिए हम इसका पूर्ण रूप से समर्थन करते हैं और एक राष्ट हित में हर एक नागरेक इसका पूर्ण समर्थन कर रहा है लेकिन एक अजीब प्रकार की एक होड़ सी लगी हुई है NRC का विरोध, NRC का विरोध, NRC का विरोध मैं आपके चैनल के मदम स्पष्ट कर कोई खत्रा नहीं है, वो हमारी देश के माटी का हिस्सा है, वो हमारा नागरिक है और रहेगा की बार कॉलेज के बच्चों को भी रोड पे आना पड़ा, तो क्या ब्रहमित हैं या फिर वो जो पार्टियां जिनको एगी सेनेरियों आपने नहीं देखा, जैन्यू वाले नर्सी के समर्थन में आए है, जिस जैन्यू में टुकडे टुकडे गैंग नारे लगाती थी देश विरोध में, आज भही जैन्यू के चातर हमारे समर्थन में आए है, नर्सी के में, भही दिल्ली विश्व विदले का चा एकदम हफवा फैलाते हैं मेरा सिरफ निवेदन यह हफवा से बचिये और जिस परकार कि यह पत्थरबाजी जिस परकार से कश्मीर में पत्थरबाजी होती थी उसी परकार से एकदम से आपने भी देखा होगा कि यह घटना एक प्रायजुद घटना थी पत्थरबाजी वाल यह पानी में बुल्बुले के समाने बहुत जल्दी खतम हो जाएगी। यह पानी में बुल्दी खतम हो जाएगी। यह पानी में बुल्दी खतम हो जाएगी। यह पानी में बुल्दी खतम हो जाएगी। किजरीवाल सरकार नहीं किया है तो यह तो आगे ही रहेंगा नजफगर तो वो कौन सा क्यूं मंत्री उनके हैं। अगर मंत्री उनके तो 21 में नंबर पे हमारे सेंपल आई। दिल्ली के सेंपल तो दूशित पानी यहाँ पर रहा है इसमें कोई दोराई नहीं है। यह पानी देने में यह सरकार फेलियर रही है। शुद्ध हवा देने में यह सरकार फेलियर रही है। गैस का चेंबर दिल्ली को बना दिया गया है। इन्हों बोला कि हम एर प्यूरिफाइर टावर लगाएंगे। प्रिष्टाचार को बढ़ावा दे दिया गया जनता को तंग करने का चीजे कर दी गई बड़े बड़े विग्यापनों पर पैसा खर्च कर दिया गया लेकिन एयर क्यूरिफाइट टावर एक भी नहीं लगा पाई गैस चेंबर इन्होंने बना दिया वहीं केंदर सरकार ने तो पेरिफेर बार बार जो अपने वो दिया है बहुत अच्छा रोड दिया है ताकि ट्रैफिक भी कम हुआ है जैम भी कम हुआ है तो केंदर सरकार की तरफ से केंपी निकाला है बार बार दिली की तरफ से हो गया त कहते हैं कि भई हमने बिचली के हाफ रबकार भार हो रहा है। तो मैं इस चीज़ के बिल्कुल राय शुमारी नहीं रखती कि इन्होंने बिजली माफ, पानी हाफ, पानी हाफ, माफ, माफ, ऐसा कुछ नहीं सिरफ दिखावा है, ढूंग की राजनीती ये लोग कर रहे हैं, हाँ, ट्रैफिक व्यवस्ता क्योंकि हमारे पर ही मैनमंत्री, हम मैं हो सके, उसमें कोई ना कोई चीजे इनको तयार करने चाहएगी लेकिन ये उसमें भी हमारे मंत्री साफ फेल्यर रही है, लोगों के खार, घर के बाहर गाड़ियां कड़ी होती है, उससे आने जाने में समझा है होती है उसके बारे में कोई भी कैम्प नहीं चला ना भारती जंता पार्टी की तरफ से चला आगा है उसके बारे में नहीं देखिए MCD ने पारकिंग की व्यवस्ता के लिए MCD ने कई बार प्रयास हम लोग कर चुके हैं और जो अपना दिली गेट पे MCD की है तो उसको मल्टी कॉम्पलेक्स पारकिंग बनाने का अपना विचार था लेकिन दिली सरकार ने हमारा बिल्कुल हाथ काटके रख दियें नहीं तो हमारी योजना थी दिली गेट पे जो हमारा MCD का आफिस है मल्टी कॉम्पलेक्स पारकिंग क्या हमने योजना तयार की भी थी उसका निरक्शन भी हो चुका था मेयर मैडम भी आ चुके थी कमिशनर साब भी आ चुके थे लेकिन उसमें बजट के शोर्टेज बजट क्राइसिस के चलते हुए हम इस योजना का अमली जामा नहीं पहना पाई अपनी विदान सभा को क्या मैसेज देना चाहूंगी कि पहली बार अपने को ऐसे मंतरी मिले थे जिनके पास चेशे मंतरा ले थे तो अगर मैं बात करूं कि सीएम के तुरंट बात की कुरसी अगर किसी के पास थी तो नजबगड विदान सभा के पास थी लेकिन अच्छे से कर पाए ना परिवहन व्यवस्ता अच्छी कर पाए और पानी की तो बात आप छोड़ी दीजिए पानी कहीं पर भी अच्छी नहीं दे पाए तो मैं यह कहूंगी कि वो हर स्कर पे फेलियर साबित हुए है अच्छा काम करेंगे तो अच्छा काम नहीं करते तो अगली बार वो अपने वोड का पूर्ण रूप से प्रियोग करना जानती है नजवगड की जनता दोने वार्ण दो आदे पूर्ण प्रण दोने जाए प्रण प्रण वोगड करना जानती है